हेलो हेलो फ्रेंग्स कैसे हैं सब आई होप सब अच्छे होंगे सब एक्तम भले चंगे होंगे तो मैं पालर गई थी ने अपना ब्लाउस भी उठाया ता मासे और मैंने अपने आइब्रो मतलब थ्रेडिंग तुझाओश को है सबस्क्राय तो मैंने डोटाया की मासे और में फॉराइडल गुराया वी थी के उठाया रहे हैण। खुल ढस्योन数 में तिपराइडल ऑफषा यहां की यह तो करूं आइब हो फॉराइड ऊफे,पुरी आण आई हêu ग्रीट जया,पन इस आदयि शुए तो फिर में रेड वाली लेके आ गई थी क्योंकि वो मेरे लहंगे से एक दब मैच कर रही थी यह देखिए यह मेरा साधी का लहंगा और मैं यहां पर साधी में पहनने के लिए लेकिन पहननी पाई थी हैवी होने की वज़े से और आयान का भी टाइम था उस टाइम पर तो फ है करें अच्च कोदे वां से आमने तुलनल लग गई हो और ये मैने हरयाली इमावस का महावर भी लगाया था तो इक दब ब्राइीड अलीजैसा लग रहा है जैसे ए महावर वगेरा के रखते है है तो वैसे ही लग रहा है तो यहां नहीं है तो इतने तो तो दिया है तो फिक हमोरी पाउडर लगा दिया जिए ऐप पाउडर से में गल्नियों नीला मिलके मेरा मेक अप कर रहे हैं तो मैं मेक अप किड वगेरा तो लेकी नहीं हुकर नहीं ती पालर गयी तो मुझे आ दी नहीं जूल्य निंचल्ड़ी विशे मारते हुच प्रवजी नहीं, नधनी। मां की फायता मेरा से नाचे फायता मेरा यापिटोड़ा विडीयो वगार यूटूब पडालो फायता मेरा वोजाएंगे मोगए को राइनली आईगे तर पड़ा हुआ Light makeup अच्छा लगता है भारी भर कम से क्योंकि गर्मी का टाइप है तो भारी Makeup पूरा बहने लगता है और यहाँ पर Makeup चल रहा था दब ही आ गया था आयान का पापा का पोर में कही आयान का पोर क्योंकि वो रास्ते में तो बस पूछने लगे थे क्या हो रहा है तो मैंने उनसे नहीं बताया कि मैं दो लहन बढ़ रही हूँ मैंने जब वीडियो देखेंगे तब उन्हें एकदम से सौक लगेगा तो बस यहां पर मैं बात ही कर रही थी और यहां नंदिनी लगा रही थी नेल पेंट मेरे तो कल मैंने ग्रीन लगाई थी हर और यहां पर आई मेकप में यह लिपिश्टिक से जो किया है नंदिनी ने रहे हलका लाइट मेकप उसके बाद लाइनर, काजर, आँख में उपर पैंसिल यह सब लगाने के बात लाइट आई मेकप बहुत प्यारा लग रहा है क्योंकि मेरे उपर ना हैवी जो आई मेकप ह अच्छा लगता नहीं है जादा फेस की वज़े से उसके बाद मैंने यह 20 से मांग निकाल के पूरे असे 20 से मांग में सिंदूर लगाया उसके बाद नीलम बना रही है इसमें हेर स्टाइल क्योंकि नीलम बहुत अच्छी अच्छी हेर स्टाइल बनाती है और ब्राइडल हाली बना लेती है बहुत प्यारी वह अपने हसाब से ब्राइडल वाली बना रही है जैसे आगे नहीं मनाते है पूरे ब्राइडल के दोनों तरब से और पीछे अलग-से जूड़ा वाली हार स्टाइल बनाते है वैसी बनात अ कि हमारे मेक अप आर्टेश्टों हुने प्रीन चीचाि ब्राइडल के मेकप न होता है वो लुड़ पूरा जूलड़ी से आता है अगर जूलड़ी नहीं रहती नहीं होती ना अट्ना मेकफ का वो नहीं रहता है जूबकाई 1040 तो अगर जूलरी व Все और से लगसे हटा तो मैं यह रेड़ बाली लाई थी क्योंकि पूरी पर्फेक्ट मैच कर रही थी रेड़ और गोल्डन क्योंकि जो ग्रीन थी उसमें अच्छी तो बहुत लग रही थी वह तोड़ी नई तरीकी की डिजाइन की वी थी लेकिन वह इससे मैच नहीं कर रही थी यह पूरा ही तो कुछ इस तरीके से दोनों नेकलस पहन ली है जो गले में एक चिपका हुआता है बड़ा वाला और उसके बाद ये मांगती का ये देखिए बहुत हैवी होती है ब्राइडल की जूलरी मतब ये तो लोग क्रियेट कर रहे हैं तो थोड़ी देर के लिए पहना है लेकिन जो बाद ये कानों के भी मैने पहन ली है और उसके बाद रह गया बाजू बन और जो हाथों में ह초डि पूल होते हैं क्या बोलते हैं वो भी पहनन है देखिए इस तरीके से पहन लिया बाजू मे और यहां पर अभी चूड़े नहीं पहने चूड़े रह गयते लाने के लिये तो बगल से इनदनी लेने गई है और यहाँ पर यह चुनरी लगाते हैं उपर से तो चुनरी लगा दी है यह देखिए इस तरीके से मुझे तो पता भी नहीं था प्राइडल की चुनरी कैसे लगती है लेकिन नीलम को आती थी काफी कुछ आता है नीलम को हैर स्टाइल भी अ होंगी तो मैं वो पहल लूँगी लेकि रेड चूड़ियां भी ज्यादा नहीं निकली तो इसकी वज़े से फिर चूड़ा ही लाना पड़ा तो बस अभी मैं जा रही हूं यह चूड़े और पहल लोगी क्योंकि ब्राइडल लोक है तो पूरा ही क्रियेट करेंगे अरीके से पूरे प्राइडल के जितने भी ताम चाहँ होते हैं देखियें मेंदी भी लगी है नेल पेंट रंग सब कुछ लगा है पूरा प्राइडल लुक क्रियेट किया है मैं दिखाती हूं पूरा लुक आप लोगों को एक बार और यहां पर नीलम केरी थी जब इतने मैना से हमने तयार किया एक एक चीज पेनाई है इतनी मैनत की है तो फिर वो जो फोटो सूट होते हैं ब्राइडल वाले वो जैसे जैसे हाथ करके करती हो बता रही है इसे करो ऐसे करो सारे फोज बतारी लेकिन यह क्या है कि ओजो फोटो सूट ना सबसे कठेन होता है जब साधी में करवाते हैं लेकिन यहापन अपने हसाब से हाथ नहीं बना पाते हैं मैं पता ही नहीं रहा है वारे हाथ कहां जा रहे है तो वहीं नीलम अभी बन वारी थी इसे फोटो दो तो मेरे अच्छे से नहीं बन रहे थे क्योंकि जो फोटोग्राफर होते हैं वो वैसे हाथ करवा ही लेते हैं उन्हें जासी फोटो लेनी होती है तो इसी तरीके से फोटो सूट थोड़ा सा हमने कर लिया यह चलो तैयार हुए है तो कोई अच्छी अच्छी फोटो निकाल लेते हैं मम्मी अंदर ती जब मेकवेक अब चल गाथ हैं यहां पर लेटी इंटी तो इस अब में भूब देखने के लिए बूलाया वामी देखके एकड़ मुष्णाल हो गई उनको यादा आ गई मेरी साधी की अधोने अजीव सा लगने लगा तो मैने कब जादा इमूस्टल हो य मैं बहुत अच्छा तयार किया है नजनना लग जाए है और मां को अपनी बच्ची अच्छे लगते हैं तो मैं नजनना लगे अभी मैंने नीलम के सीज़े में जाकर देखा था यहां से मुझे भी अपना पूरा गेटप नहीं समझ में आ रहा था तो मैंने देखा कि हाथ स अच्छे से सारी चीज़े की हैं पर यह लोग जब रस्ती करने लगे कि डांक्स करो ऐसे नहीं हमने इतना त्यार किया है डांक्स मुझे आता है आप लोगों को पता ही है कि मैं हर बार कैसा डांस करती हूं फिर भी मैंने थोड़ा जैन के लिए मटक जाता है और मैं इन लो अच्छे से सूपर सार अच्छे सारी अच्छे पूरी हो गई अब ऐसे हटा दूगी और कभी अच्छा लग रहा है कन्ने के बास मतलब जो था मझ में उसाब पूरा हो गया और बास अच्छे ताश में आप अब आप सुनना लग रहे हो को मेका फाथिस, नन्दि शिंह और निलिं sû निलम सिंग है यह निलम स्थ यह निलम सिंह मेलब सब्स्क्राव और मैं को पता है कितम विदितर से इस्टे सव के ओशे ब बासब है मासे लीसा ओना है लिकिन आप सुन्धर लगँता है कि यह स्यह सुन्दर लगँ है तो बस अभी इस गेटब को में रिमूब करने जा रही थी तो नीला मेरी हेल्प करी क्योंकि बहुत सारे पिन बगेरा इस चुन्री में लगे हुए थे सच में जब ब्राइडल बनते हैं तो यही सारी चीजें लगाते हैं इतने सारे पेन जूड़ा अभी तो मेरे अंदर जूड़ा नहीं लगाए एक जूड़ा जो लगाते हैं बहुत बुरी तरह फास जाता है वो और यह देखिए बिना मेकप के मुझे ज्यादा अच्छा रख दूँगी कुछ ऐसी हमने लुक कर रहा था आप लोग बताये वीडियो कैसा लगा है अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कर दीजिगा नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिगा तब तक के लिए बाई लब यू और टेक किया यह देखिए सब रख दिया मेरे उठाके और बस होगे